नमस्कार, आज हम जानने वाले हैं कि how to add new Mailchimp subscribers to Microsoft Excel. यानी जब भी आपके Mailchimp अकाउंट पर कोई नया सब्सक्राइबर ऐड हो तो उसकी सारी डिटेल्स अपने आप आपके एम एस Excel वर्कबुक पर भी अपडेट हो जाए। और ये सब हम करेंगे एक Automation सॉफ्टवेयर की मदद से जिसका नाम है Pabbly Connect, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा Mailchimp और एक्शन होगा एम एस Excel. तो चलिए इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपनी स्क्रीन पर।
तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र पर टाइप करना है Pabbly dot com slash connect और प्रेस कर देंगे इंटर। ऐसा करने से Pabbly Connect का ये लैंडिंग पेज आपके सामने आता है। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इसलिए मैं कर रहा हूँ साइन इन। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आप कीजिएगा साइन अप फॉर फ्री। ऐसा करने से आपको कुछ टास्क मिलते हैं जिसकी मदद से आप ये Automation बना सकते हैं। तो चलिए मैं करता हूँ sign in. All apps section में हमें चूज़ करना है Pabbly Connect को और क्लिक करना है एक्सेस नाउ पर। अब हमारे सामने आएगा एक डैशबोर्ड, Pabbly Connect का डैशबोर्ड, जिस पे हम चूज़ करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो को। इस पर क्लिक कर देते हैं। अब हमें अपने वर्कफ्लो को नाम देना है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम कनेक्ट कर रहे हैं Mailchimp को माइक्रोसॉफ्ट Excel के साथ, राइट। तो इसे मैं नाम दे देता हूँ Mailchimp to Microsoft Excel. आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम दे सकते हैं। अब ये दो विंडोज़ हमारे सामने आती हैं, पहली है ट्रिगर, दूसरी है एक्शन। ट्रिगर और एक्शन पे ही हमारा ये पूरा Automation बेस्ड होता है। ट्रिगर का मतलब होता है व्हेन दिस हैपेंस, यानी जब ऐसा हो, एंड एक्शन का मतलब होता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। बेसिकली, बेसिकली ट्रिगर और एक्शन में हमें उन ऐप्स और फीचर को चूज़ करना है जिनका आज हम इस्तेमाल करने वाले हैं। जैसे कि आज हम इस्तेमाल करने वाले हैं Mailchimp का, तो हम इस पर टाइप करेंगे Mailchimp और Mailchimp आ जाता है, इसे हम चूज़ कर लेंगे। ट्रिगर इवेंट, ट्रिगर इवेंट होता है वो इवेंट जिसके बाद हमारा ये Automation, हमारा ये ट्रिगर काम करने लगे। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हमने ट्रिगर इवेंट चूज़ किया न्यू सब्सक्राइबर। इट मीन्स कि जब भी मेरे Mailchimp के ऐप पर कोई नया सब्सक्राइबर आए, राइट, तो मेरा ये Automation काम करने लगे, ठीक है, मेरा ये ट्रिगर काम करने लगे। ये काम कैसे करेगा? ये काम करेगा Pabbly Connect से जुड़ के। और Pabbly Connect से हम कैसे जोड़ेंगे? वो हम जोड़ेंगे इस वेबहुक यूआरएल की मदद से। तो इस लिंक को कर लेंगे कॉपी, जाएंगे Mailchimp के डैशबोर्ड पर, ठीक है, ये मेरे Mailchimp का डैशबोर्ड है, आप अपने डैशबोर्ड पर आ जाइएगा। इसके बाद जाइएगा ऑल कॉन्टैक्ट्स पर, राइट, इसके बाद जाइएगा सेटिंग्स पर और फिर जाइएगा सबसे नीचे वेबहुक्स पर।
अब जाइएगा क्रिएट न्यू वेबहुक्स पर और जो अपनी वेबहुक है उसको यहाँ पर पेस्ट कर दीजिएगा, जो अभी हमने वहाँ से कॉपी की थी। अब पूछ रहा है कि what, what type of updates should we send. तो हम चाहते हैं कि सब्सक्राइबर, बिल्कुल सब्सक्राइबर की हम चाहते हैं कि अपडेट मिले, अनसब्सक्राइबर की नहीं मिले, प्रोफाइल अपडेट्स की ना मिले, क्लीन एड्रेस की ना मिले, ईमेल चेंज की ना मिले, कैंपेन सेंडिंग की ना मिले, ओके। और only send updates when a change is made by subscriber by an account admin, ठीक है, चलेगा। दोनों को चूज़ कर लेते हैं, एपीआई को भी रहने देते हैं और क्लिक कर देते हैं सेव पर। तो ऐसा करने से हमारा Pabbly Connect सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया Mailchimp के साथ। अब वापस से जाएंगे कनेक्ट पर, करेंगे कैप्चर वेबहुक रिस्पॉन्स। मैं रिकैप्चर कर रहा हूँ, आप कर दीजिएगा कैप्चर वेबहुक रिस्पॉन्स। और यहाँ पर नोट है, नोट यह है कि do our test submission so that the data can be recorded here in the webhook response. तो अब हमें एक टेस्ट सबमिशन करना है जिससे हमें डेटा मिल सके। तो हम वापस से जाएंगे Mailchimp पर, ओके, वापस से जाएंगे ऑल कॉन्टैक्ट्स पर, लेफ्ट साइड पे आपको ऑल कॉन्टैक्ट्स मिलेगा, जाएंगे ऐड कॉन्टैक्ट्स पर और क्लिक करेंगे ऐड आ सब्सक्राइबर पर। एक हम डमी रिस्पॉन्स करेंगे, तो एक डमी रिस्पॉन्स करता हूँ। फर्स्ट नेम कुछ भी मैं डाल सकता हूँ, तो मैं डाल देता हूँ डमी, क्योंकि हम डमी रिस्पॉन्स कर रहे हैं। सैम्पल मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया, ओके, ये दोनों परमिशन मैंने दे दी और क्लिक कर दिया सब्सक्राइब पर। ऐसा करने से हमारा एक नया सब्सक्राइबर ऐड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ लिखा आ चुका है कि सब्सक्राइबर ऐड हो चुका है। वापस से जाएंगे Pabbly Connect पर, तो आप पाएंगे कि यहाँ पर जो हमने वहाँ पर डिटेल्स भरी थी वही डिटेल्स हमें यहाँ पर मिल चुकी है। Dummy at the rate Gmail dot com, नाम डमी जी, मोबाइल नंबर, राइट। हमें ये डिटेल्स मिल चुकी हैं। अब हम चाहते हैं ये डिटेल्स और फ्यूचर की जितनी भी सब्सक्राइबर की डिटेल्स हों वो हमारे माइक्रोसॉफ्ट Excel पे जाए, राइट। इसलिए जो दूसरी ऐप मैं चूज़ करूँगा वो है माइक्रोसॉफ्ट Excel. एक्शन इवेंट रहेगा ऐड रो टू वर्कशीट, यानी जो भी मेरी वर्कशीट है उस पर एक रो ऐड हो जाए। क्लिक करूँगा ऐड न्यू कनेक्शन पर, कनेक्ट विथ माइक्रोसॉफ्ट Excel पर आपको क्लिक करना है। मेरा ऑलरेडी माइक्रोसॉफ्ट Excel साइड में खुला है इसलिए परमिशन मांग रहा है, तो आप अगर नहीं खुला हो तो साइड में खोल लीजिएगा, इसे यस कर दीजिएगा, ओके। तो ऐसा करने से हमारा माइक्रोसॉफ्ट Excel अब कनेक्ट हो गया Pabbly Connect के साथ। एक बार मैं बता दूं कि मैंने गूगल पर माइक्रोसॉफ्ट Excel खोला है, माइक्रोसॉफ्ट Excel, ठीक है, आपको यहाँ पर दिख पा रहा है, और इसी वेब, वेब पेज पर हम इसे यूज़ करने वाले हैं, राइट।
अब हमें अपनी वर्कबुक को चूज़ करना है। तो मेरी जितनी भी वर्कबुक्स हैं वो आ रही हैं। तो आज मैं जो वर्कबुक यूज़ कर रहा हूँ उसका मैंने नाम दिया है Mailchimp सब्सक्राइबर डेटा। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप भी अपनी एक ऐसी वर्कबुक बना लीजिएगा और जो भी आपके क्वेश्चंस थे उनकी हेडिंग्स ऊपर लिख दीजिएगा। जैसे मेरा था first name, last name, email address, mobile number, right. क्यों? ताकि जो बाकी की डिटेल्स रहें वो इनके नीचे आएँ, है ना। हेडिंग तो हमें खुद से डालनी पड़ेगी। तो मैं सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप ऐसी एक वर्कबुक बना लीजिएगा और हेडिंग डाल दीजिएगा। अब मैं अपनी वर्कबुक को चूज़ करता हूँ, Mailchimp सब्सक्राइबर डेटा, ठीक है। ये मैंने अपनी वर्कबुक चूज़ कर ली। वर्कशीट मेरी एक ही है तो फर्स्ट ही मैं चूज़ करूँगा। तो worksheet first, sheet one, column A. देखिए अब ये जो डिटेल्स थी वहाँ की वो सब आ चुकी हैं, first name, last name, email, mobile number. इसलिए हमने पहले डाला ताकि वो डेट यहाँ पर वो डिटेल्स आ चुके हैं। अब क्या है कि हमें अपना फर्स्ट नेम यहाँ पर डालना है, तो हम फर्स्ट नेम जो है ऊपर जो हमें रिस्पॉन्स मिला है वहीं से चूज़ कर लेंगे। देखिए जो हमें ऊपर रिस्पॉन्स मिला था वही नीचे आ चुका है, ठीक है। लिखा है Mailchimp न्यू सब्सक्राइबर का रिस्पॉन्स, ये जो रिस्पॉन्स था, ठीक है, इसमें से ही हम अपना डेटा चूज़ करेंगे। तो जो हमने डमी डाला था डेटा वो हमें चूज़ करना है। तो देखिए फर्स्ट नेम था डमी, तो मैंने ये चूज़ कर लिया। ये जो चूज़ करने की प्रोसेस होती है इसे कहा जाता है मैपिंग, राइट। कॉलम बी में चूज़ करना है लास्ट नेम को, तो लास्ट नेम को हमने चूज़ कर लिया जी। ईमेल एड्रेस को अब हमें चूज़ करना है, तो चूज़ कर लिया dummy at the rate Gmail dot com address डाला था। और मोबाइल नंबर को चूज़ करना है, मोबाइल नंबर को भी चूज़ कर लिया, राइट। अब करेंगे save and send test request पर क्लिक। तो अब अगर ये हमारा Automation काम कर रहा होगा तो हमारा जो एम एस Excel है वहाँ पर ये डिटेल्स अपडेट हो गई होंगी। तो चलिए चलकर देखते हैं, एक बार रिफ़्रेश कर लेंगे। तो देखिए आप पाएंगे कि फर्स्ट नेम के नीचे नाम आ गया है, लास्ट नेम के नीचे सरनेम आ गया है, ईमेल एड्रेस आ गया है, मोबाइल नंबर आ गया है। इट मीन्स कि अभी हमारा वर्कफ्लो बन गया है। अब हमारा ये वर्कफ्लो वाकई काम कर रहा है कि नहीं, इसके लिए हम एक बार रियल टाइम एग्जांपल करके देखेंगे। रियल टाइम मतलब हम ये Mailchimp पे जाके एक सब्सक्राइबर ऐड करेंगे और अगर हमारा ये Automation काम कर रहा होगा तो उसका डेटा अपने आप हमारी Excel शीट पर पहुंच जाएगा। तो चलिए अब मैं नया सब्सक्राइबर ऐड करता हूँ। इस बार नाम दे देता हूँ डेमो, लास्ट नेम जी ही रखता हूँ, ईमेल एड्रेस दे देता हूँ डेमो जी, मोबाइल नंबर कुछ भी रैंडम, परमिशन दे देता हूँ और सब्सक्राइब कर देता हूँ। तो चलिए अब चल के हम अपनी Excel शीट को देखते हैं। एक बार करेंगे रिफ़्रेश, फिंगर क्रॉस।
तो देखिए यहाँ पर हमारा रिस्पॉन्स आ चुका है, फर्स्ट नेम आ चुका है, लास्ट नेम आ चुका है, ईमेल एड्रेस आ चुका है, मोबाइल नंबर आ चुका है। नाउ दिस मीन्स कि अब जब भी मेरे Mailchimp अकाउंट पर कोई नया सब्सक्राइबर आएगा तो उसकी डिटेल्स अपने आप मेरी इस Excel शीट पर आ जाएगी। एक बार मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूँ मैंने क्या किया। सिंपल सी दो स्टेप की प्रोसेस है ये। सबसे पहले मैंने Mailchimp को कनेक्ट किया, इंटीग्रेट किया Pabbly Connect के साथ और फिर उसे इंटीग्रेट कर दिया माइक्रोसॉफ्ट Excel के साथ। एज अ रिजल्ट जब भी Mailchimp पर कोई नया सब्सक्राइबर ऐड होगा तो उसकी डिटेल मेरी माइक्रोसॉफ्ट Excel पे आ जाएगी। अब अगर आप भी इस वर्कफ्लो को यूज़ करना चाहते हैं, इसी Automation को यूज़ करना चाहते हैं, तो उसकी लिंक मैं अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उस पर क्लिक करके आप इसे बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं।
अब आपको हमारे इस वीडियो में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो या कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ पर। और इसके अलावा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.